राओन इस दान की खेती से तो जादा मेनत किसी भतल में नहीं है सबसे जादा मेनत इस दान की खेती में करना पड़ती है और राओन और पेज़री बाल तुम कैसे खने पड़े हो जल्दी जल्दी दान की रुपाई करो जितनी भी खरपत्पार हैं, सब होगार कर भीट दू ब्यबबुय狂जी अच्छी तरीके से नित कर रहे हैं अच्चा मुधी जी ऍच्छी एर भाद बता आपके इस खेत में पानी तो है नहीं पानी बच्छी तरीके से वाली नहीं पार रहें चैत को पानी से लबा लं भर दूंगा धर्या मोग्यजी इस खेद को पानी से इसना ज़्यादा भी लबा लं मत ब assim जोर्य की सारी कर्पवरी दूप जाए पानी में और अम घान और कर्पवार में अंतरी नहीं करनाएं कर्पवार की जगा धान उखाडने कहिं हम तो केजरी बाल को भी बता दो इस धान की खेती में कितना पानी बढ़ दो मैंसे एक बात मैं फिर से कहना चाहता हूँ केजरी बाल की बार का लाग कहतम होगी तब तो मैं कुछ बोलूँगा मैं तो आरां से धान की बेटी में रुपाई कर रहा हूँ मैंसे योगी जी आपको क्या लगता इस भार धान की बसल कैसी है कितना धान निकलाएगा इस मेरी चार वीगा की खेती में बसल तो मोजी जी अच्छी लग रही है लहरा रही है बिलकुल लेकिन यह है जब तक धान पक नहीं जाए तब तक अच्छी तरीके से ध्यान रखना पड़ेगा इस बसल का टाइम पर सिचाई देना होगी टाइम पर उरुपरक लगाना होगा कभी अच्छी बसल होगी कल को उरुपरक लगा देना आप इस खेत में थोड़ी सी उरुपरक की जरूरत है आपके इस खेत को योगी जी आप भी बेफाल्सु की बात करते हो पर सो तो मैंने इस खेत में उरुपरक लगाया ही है एक कॉंचे लिजूरियां की बुभाई कर रही है और आप और ज्यादा उरुपरक लगाने की बांक कर रहे हो यह बात मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही है आप आप से रुपाई करो जांदी बदलगी आप से तो कोई सलाई लेना बेकार है और भाई लोगो वीडियो ने दरो चैनल को तरफ द्रफ द्रफ लोग